आपने अपने क्लिनिक के अंदर ऐसे बहुत सारे पेशेंट देखे होंगे जिनके लगभग सारे ही पोस्टीरियर दांत के अंदर कीड़े लगे हुए हैं, और आप अगर उन पेशेंट्स के अंदर फिलिंग कर भी दो और एक दो साल बाद दोबारा से चेकअप करो तो आपको सेकेंडरी केरीज आराम से देखने को मिल जाएगी। अगर आप जीआईसी या कंपोजिट फिलिंग करते हैं तो उनके अंदर सेकेंडरी केरीज आपको आसानी से देखने को मिल सकती हैं। तो ऐसे पेशेंट्स का हल क्या है? हाय, मैं GDS Dental से Dr. Rohit Sharma. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि जो highly cariogenic teeth वाले जो पेशेंट्स हैं उनको हम बेस्ट ट्रीट कैसे कर सकते हैं। डायरेक्टली सॉल्यूशन के ऊपर जंप करने से पहले हम एक बार देख लेते हैं कि dental caries आखिर होती क्यों है। dental caries को होने के लिए चार फैक्टर्स का होना बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर इन चारों फैक्टर में से कोई एक भी फैक्टर मिसिंग है तो dental caries नहीं होगी। और ये फैक्टर हैं tooth, microbe, substrate and time. मेरा कहने का मतलब ये है कि dental caries तभी होगी जब पेशेंट हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट ले और वो जो सुक्रोज है वो प्लाक के साथ मिलके टूथ के ऊपर स्टिक रहे कुछ टाइम तक, जिसके कारण low pH के अंदर माइक्रोब्स पैदा होकर टूथ को डीमिनरलाइज कर सकें। एंड जब वो डीमिनरलाइज कर देंगे तो एक चेन रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा, माइक्रोब्स मल्टीप्लाई होते रहेंगे, वो टूथ को डिके करते रहेंगे, डीमिनरलाइज करते रहेंगे एंड फिर उसके बाद केरीज को स्टॉप नहीं करा जा सकता। और जो ये dental caries का चेन रिएक्शन है इसको कुछ चीज़ें बढ़ावा देती हैं और कुछ इसको कम करती हैं। जैसे पेशेंट अगर ब्रशिंग के अंदर लापरवाही दिखाए, सलाइवा कम बने, फाइब्रस फूड कम खाए या पेशेंट पानी कम पिए तो आपको केरीज देखने को ज़्यादा मिलेंगी। और वहीं पर अगर पेशेंट ठीक से ब्रश करता है, क्लोरहेक्सिडीन वाले माउथ वॉश यूज़ करता है, fluoride टूथपेस्ट इस्तेमाल करता है, फाइब्रस फूड खाता है तो आपको कम केरीज देखने को मिलेंगी। पर अगर आपके पास सच में हाई केरीज रिस्क वाला पेशेंट अगर आता है तो उसका करेक्ट वे क्या है उसको ठीक करने का, उसको ट्रीट करने का। तो हमारा इन पेशेंट के अंदर जो फर्स्ट स्टेप होता है वो है कंसल्टेशन। हमें ये रिकॉर्ड बनाना चाहिए कि पेशेंट आखिर डाइट में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा कहाँ से ले रहा है, किस चीज़ से ले रहा है, और पेशेंट को हमें मोटिवेट करना है कि इस कार्बोहाइड्रेट डाइट को वो कम करे, फाइब्रस फूड को इंक्लूड करे और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए। फिर हमें पेशेंट्स को ब्रशिंग और फ्लॉसिंग की इंपॉर्टेंस समझानी है, उसको करेक्ट वे भी बताना है। आपने नोटिस किया होगा आपके पास जो पेशेंट्स आते हैं उनको करेक्ट वे भी नहीं पता ब्रशिंग करने का।
तो इन पेशेंट के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वो करेक्ट वे से ब्रशिंग करे और फ्लॉसिंग करे। सेकंड जो हमारा इंपॉर्टेंट स्टेप है वो है कंट्रोलिंग प्लाक या ओरल बायोफिल्म। जैसा कि आप जानते हैं कि केरीज हो गई या पेरियोडोंटल प्रॉब्लम हो गई या दांत की कोई भी रिलेटेड डिजीज हो गई, वो ज़्यादातर प्लाक और ओरल बायोफिल्म से स्टार्ट होती है। अगर हम इस ओरल बायोफिल्म को, प्लाक को कंट्रोल कर पाए इनिशियल स्टेजेस के ऊपर तो केरीज नहीं होगी। मार्केट के अंदर जितने भी एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स आते हैं, एंटी प्लाक एजेंट्स आते हैं, वो सारे के सारे थिन बायोफिल्म के ऊपर ही एक्ट करते हैं। यानी अगर प्लाक की लेयर मोटी हो गई है तो वो उसके ऊपर एक्ट नहीं करेंगे और caries progression को या पेरियोडोंटल डिजीज प्रोग्रेशन को रोका नहीं जा सकता। इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट हमारे पास रिपीटेडली छः से साल भर के अंदर स्केलिंग कराता रहे, रेगुलरली ब्रश करे, फ्लॉसिंग करे और ओरल हाइजीन को मेंटेन करे। थर्ड है अवॉइडिंग low pH. जैसा कि आप जानते हैं dental caries तभी पॉसिबल है जब माउथ के अंदर लो पीएच रहे और वो भी काफ़ी टाइम तक और बार बार फ्रीक्वेंसी के अंदर। अगर किसी पेशेंट को मीठा बहुत पसंद है और वो अपनी हर डाइट में बीच में के मील के दौरान भी मीठा खाता रहता है तो वो जब भी मीठा खाएगा तो पीएच ड्रॉप हो जाएगा और उसकी फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा है मीठा लेने की, कार्बो हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट लेने की, तो वो हाई रिस्क इंडिविजुअल बन जाता है। आपको ध्यान होगा कि पहले एक स्टडी हुई थी जिसमें यह बताया गया था कि कोल्ड ड्रिंक से दांत खराब हो जाते हैं। Basically cold drink low pH कर देती है, जिसके कारण जो मिनरल्स है, calcium फॉस्फेट है, वो टूथ में से लीच आउट हो जाते हैं एंड टूथ डीमिनरलाइजेशन होने की वजह से केरीज प्रोन हो जाते हैं। इसलिए अगर हम किसी पेशेंट के अंदर केरीज को स्टॉप करना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं या प्रिवेंट करना चाहते हैं तो तीन चीजें होने का बहुत जरूरी है। पहला कि पीएच बार बार ड्रॉप ना हो। सेकंड, अगर पीएच ड्रॉप होने के कारण टूथ डीमिनरलाइज हो गया है तो कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए जो उसको रीमिनरलाइज कर सकती हो। एंड थर्ड है यूज ऑफ फ्लोराइड्स। जैसा कि आप जानते हैं fluoride टीथ को स्ट्रॉन्ग बनाने में मदद करता है। fluoride एक लेयर बना देता है टूथ के ऊपर जो कि नेचुरल टूथ से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। अगर कोई highly cariogenic patient है तो ये इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट के टूथ को रीमिनरलाइज करा जा सके और इसके लिए कुछ टूथपेस्ट आती हैं जैसे टूथ मूज, क्लीन प्रो या Ivoclar का फ्लोर प्रोटेक्टर जेल। इन सारी चीज़ों के अंदर calcium फॉस्फेट्स वगैरह होते हैं और ये टूथ को रीमिनरलाइज करने के अंदर मदद करते हैं। और जो सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम कर सकते हैं पेशेंट के अंदर वो ये है कि हम एक ऐसी फिलिंग प्रोवाइड करें जो टूथ को रीमिनरलाइज करने के अंदर मदद करती हो, fluoride रिलीज करती हो, आयंस रिलीज करती हो कि पीएच ड्रॉप ना हो। यस, ऐसे प्रोडक्ट आज के टाइम के अंदर मार्केट में अवेलेबल है और मैं लगभग दो तीन साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ उस प्रोडक्ट को जो इन पेशेंट्स के अंदर केरीज को स्टॉप करने के अंदर काफ़ी फायदेमंद होते हैं। और मैं बात कर रहा हूं Ivoclar के प्रोडक्ट cention n के बारे में। cention n के पाउडर एंड लिक्विड को देखकर आप कंफ्यूज नहीं होना कि ये जीआईसी है। ये जीआईसी बिल्कुल नहीं है। ये अमलगम और कंपोजिट का एक बीच का मटेरियल है जिसके अंदर अमलगम जैसी तो स्ट्रेंथ है और कंपोजिट जैसी एस्थेटिक है। और इसको यूज करने के प्रॉपर टेक्निक है, आप उस टेक्निक को ही फॉलो करें तभी आपको डिजायर्ड रिजल्ट मिल सकते हैं, अदरवाइज नहीं मिलेंगे। मुझे इस मटेरियल की एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो अच्छी लगती है और जिस वजह से मैं यूज़ करता हूं वो है इसके fluoride और आयन रिलीज के। ये Filling Material calcium और हाइड्रोक्साइड आयंस रिलीज करते हैं जो कि पीएच को ड्रॉप नहीं होने देते। fluoride रिलीज करते हैं जो टूथ को रीमिनरलाइज करने में मदद करता है और वो एंटी माइक्रोबियल और एंटी Cariogenic भी होता है। इस मटेरियल के अंदर से हाइड्रोक्साइड और calcium आयन तब रिलीज होते हैं जब पेशेंट कोई हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट खाए, पीएच लो हो जाता है और फिर इनके आयन रिलीज का ट्रिगर दब जाता है और उसके अंदर से calcium और हाइड्रोक्साइड आयंस रिलीज हो जाते हैं जो कि लो पीएच को काउंटर करते हैं और न्यूट्रल पीएच पे ले आते हैं। एंड हम सब लोग fluoride को तो कॉलेज डेज से ही जानते हैं, हम जानते हैं कि fluoride हमारे लिए क्यों अच्छा है, इसीलिए सारी टूथपेस्ट के अंदर fluoride ऑलरेडी अवेलेबल होता है। Fluoride टूथ calcium से बाइंड करके एक स्ट्रॉन्गर मटेरियल बना लेता है जो कि नेचुरल टूथ से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। और ये एंटी Cariogenic तो हम जानते ही हैं, तो fluoride ऐसे पेशेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि केरीज को स्टॉप करने के अंदर मदद करता है। और स्टडीज़ ये बताती हैं कि ये cention n लगभग दो से तीन साल तक ये आयंस को रिलीज करता है। लेकिन अभी भी आपने cention n को प्रोडक्ट नहीं खरीदना है। आपने पहले cention n की what is Cention N and how to use Cention N की वीडियोस जरूर देखनी है, तभी आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स मिल पाएंगे। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.